Hey Incredibles, get ready for the incredible news of the day. Let's get into it. Namaskar दोस्तों एक बार फिर से आप सबका स्वागत है अपनी इस incredible channel वे incredible infos के साथ. मेरा नाम है जाईदवे और आप देख रहे incredible infos. दोस्तों शुरू करने से पहले एक चोटी से request है अगर आपने अब तक subscribe नहीं किया है तो दो चीज़ कर दीजिए एक तो subscribe बटन पर प्रेस करके वो जो बाजो में बेल का icon है वो प्रेस कर दीजिए और मेरे upcoming सारे वीडियो के लिए आप सबसे first notified रहे हैं. दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की news all about wheels. नमबर त्री टूविलर्स इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा चेंज आपको देखने को मिलगा 1st of April से. 1st of April से जो भी टूविलर्स अभी से मार्केट में आएंगे या तो सेल होंगे वो सारे टूविलर्स में आपको दो फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलेगे. 1st है वो अटो हेडलेम ओन फीचर है जिसकी बज़े से नाइट में इन्विजिबिलीटी की बज़े से होने वाले एकसिडेंट में आपको काफी कमी दिखने को मिलेगी. दूसरा जो फीचर है वो अपने एन्विरमेंट को सेव करने में बहुत ही हल्पूल रहेगा और वो है BS4 कमपलाइंट एंजिन्स वो कमपलसरी हो चुके हैं और अब से BS3 या तो उससे पहले वाले एंजिन्स सेल करने को बैंड कर दिया है अपनी गवर्मेंट ने. न्यूस नंबर टू है वो टाटा की तरफ से है टाटा ने अपनी जो टिगोर कॉंपेक सेडान है टिगोर स्टाइल बैक है उसको लॉंच करके अपनी जो प्राइजिंग है वो आज अनौंस कर दी है जो 4.7 लेक्स से लेके 7.09 लेक्स एक शोरूम डेली से एक शोरूम डेल मैं expect करता हूँ कि कुछ ना कुछ ऐसी offers मिलेंगी ऐसी consumer offers आएगी जिसकी वज़े से टाटा टिगोर की प्राइज जो है वो competitive रहने में helpful हो जाएगी लेकिन वो आने वाले टाइम में ही पता चल सकता है फिलाल तो ये जो प्राइजिस आई है वो मैंने description box में 4.7 लेक्स से ल जो है Volkswagen की तरफ से Volkswagen ने अपनी Tiger Car के model को अपनी official Indian website पे update कर दिया है उसकी details जो है वो Indian website पे अभी available है आपको अगर check करना हो तो आप कर सकते है links will be in the description box below तो आप वो check कर लीजिए इसकी जो competition रहेगी वो Hyundai Tucson के साथ रहेगी और इस रेंज में आने वाली सारी कार्स उससे तोड़ा घब रहेगी लेकिन इसकी जो price range हो सकती है वो expected है around 30 लेक्स के आसपास तो इस price range की वजह से ज्यादा घब रहने की जरूरत नहीं है है ना News No.4 है वो Lexus की तरफ से आया है और Lexus ने अपनी ES300H जो entry level sedan है Lexus का entry level sedan है उसको highlight करते हुए बोला है कि जो total sale है Lexus की वो Lexus की total sale में 50% of contribution सिर्फ ES300H का है तो दोस्तों अपने segment में ये model बहुत ही successful रहा है अपने launch के बाद जितना sale Lexus expect कर रही थी उससे बहुत ज्यादा sale Lexus को इस model के through मिला है और 55.27 Lex की एक showroom Delhi की price के साथ ये car जो है वो Lexus की अपनी successful model बन चुकी है तो इसी बज़े से जो competition है इस segment का competition अब थोड़ा tough हो गया है एक्चली बोला जाए तो थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा tough हो गया इस segment में और अगर हम pricing की बात करें तो ये एक CBU यानि की completely built-up unit होने की बज़े से थोड़ा costlier side पे है लेकिन इस pricing में आपको मिलेगी superior quality और unmatched durability तो इसी बज़े से Lexus जो है वो अपनी products के लिए famous है तो ये चीज़ आपको definitely मिलेगी Lexus HS 300H में News No.5 वो है Mahindra XUV 700 Yes दोस्तो XUV 700 एक बहुत ही awaited model है क्योंकि XUV 500 को आये हुए बहुत ही time हो गया है और Mahindra की तरफ से जो भी Mahindra के loyal customers है वो एक अच्छा update expect कर रहे है तो अगर आप उन loyal customers में से है तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा news है Yes दोस्तों Mahindra XUV 500 के success के बाद अग 2018 में finally Mahindra लाएगी Sang Young Rexton का बिलकुल ही नया अवतार और ये जो अवतार है अपने जो news है जो rumors है उसके मुताबिक अगर बात करें तो ये अवतार XUV 700 के नाम से Mahindra launch कर सकती है वो भी 2018 में News No.6 News No.6 है Hero Moto Corp की तरफ से Yes Hero Moto Corp अपनी motorcycle में एक revolutionary additional feature लेके आने वाला है वो additional feature है GPS navigation system इस feature की ज्यादा detail अभी तक नहीं आया है लेकिन हाँ ये एक basic version रह सकता है जो अपने mobile के through connected रहेगा Bluetooth से और mobile में जो GPS functionality है वो functionality यूज करके आपको अपना जो navigate अपना जो route है वो navigate करने में help करेगा क्योंकि अभी Hero Moto Corp लगी हुई है अपने next premium motorcycle extreme 200S की launching के लिए तो माना जाता है कि ये जो feature है ये powerful bike के साथ-साथ ये featureful bike भी आ सकता है बन सकता है finally news number seven news number seven है दोस्तो एक बहुत ही powerhouse powerful engine के लिए इंडिया में अब तक नहीं लोंच हुआ ऐसा engine इंडिया का सबसे first basically बात की जाए तो Bentley Bentayga diesel के equivalent engine yes दोस्तो Bentley Bentayga सबसे powerful diesel engine जो माना जाता है वही उसके equivalent engine हमारे पास लेके आएगी Audi yes दोस्तो Audi ने अपनी SQ7 को launch करने को full prepare हो चुकी है क्योंकि Audi लेके आ सकती है अपना सबसे powerful engine SQ7 TDI के साथ yes दोस्तो 4.0 liter TDI engine उसके साथ हमको यहाँ पे मिल रहा है 435 HP का powerhouse with 900 Nm of torque तो दोस्तो यह एक supersonic torque बोल सकते है क्योंकि 4.8 second जैसे छोटे से duration में इतनी बड़ी diesel car 0200 की speed अचीव कर लेती है with a limited top speed of 250 km per hour दोस्तो इसको supersonic ना बोले तो क्या बोले आप ही बताइए दोस्तो ऐसे ही news मैं आपके साथ आपके पास लेके आता रहूंगा और ऐसे ही news के लिए आप अगर updated रहना चाहते हैं तो वो subscribe बटन को press करके बाजू में bell icon है उसको भी press कर दीजिये और अपने सारे upcoming videos को देखने के लिए आप सबसे पहले notified रहेंगे तो दोस्तो यही थे आज के news अपनी automobile industries के बारे में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो like और share कर दीजिये और कुछ queries है कुछ questions है तो comment करना मत भूलिए और दोस्तो finally ऐसे ही किसी incredible infos के साथ मैं आपसे जल्दी वापिस मिलूंगा अपनी इस incredible channel में तो तब तक क के लिए live in credible thank you